इन बीसे आंचा विशेश का रिक्रमा मदे मीक शितिजादेश मुक अपना सर्वान सा स्वागत करते आज आपन वेगयाई का थेरीपी विद्दल्ज है माहिती गेना रहो तो किंग्स वेचे डॉक्टर आहे तापला सोबत तैंजा करना आपन ही माहिती गेना रहो नवीन एक अज पर नागपूर मदे आज ही पहला अंदा जिया है किंग्स वेचे तरफे यह यूज करना तेता है तो तंचा करना आपन या थेरीपी बदल जानुन गेना रहो तो डॉक्टर आपना आपना गड़े इकमो थेरीपी में महनना है ती आपन यूज करता है निमकि का ही थे इस्पिरेटरी फेलियर होता है आणि तेचा सिविर अर्डीयस तला मनता त्या कैटेगरी ला तया जा पेशेंट्स मदे वेंटिलेटर तेरपी सुदधा फेल होते अशा पेशेंट्स ला इकमो थेरापी कंसीडर केले जाते इकमो थेरापी ही साधारन था 15-20 वर्षा पसन अस्तित्वात आहे जगा मदे, इंडिया मदे स्वाइन फ्लू जह हुआ पसना सुरू जालेला, 2017 पसना तेहुआ पसना इक्मो थेरपी ही जास्ती प्रचलिद जाली, तेहुआ पसना इक्मो चा वापर सुद्धा इंडिया मदे वाड लेला है, यूजुली आदी हे मोठा शहरान मदे, मेट्रो सिटीज मदे इक्मो थेरपी देनात ये थोती, आता हरु हरु ते पसरत पसरत बरयात मोठा होस्पिटल्स मदे इक्मो चे मोडालीटी आता इस्टैबिश धाले लिया है, एक्मो थेरपी ही क्यों लेबर इंटेंसिव थेरपी आफे, लेबर इंटेंसिव में जे झाल झाल ऑप जास्ती पयराफ्रेनलिया लागते, यस्थां मशिनरी पन ख्यब लागते, आणि टीम पर मोठी टीम असा भी लगते जि तो पेशन्ट इकमो वर जो जाना रहा है तो त्याला एकाज ठीकानी एकाज इंस्टिट्यूट मुझे ते मैनेज के लिए जा उशा के लिए सो आता अपन बगतो है कि कोरोना जो हाग कार सल्व है यामादे देखिला आपन बगतो की अक्सीजन ची कमी कि मा आए सी ओ अपन मन तो ऑक्सीजन लाओ जाता तर एकमो थरीपी ही त्यामादे कशी उसके लिए जाता यूजुली पेशेंट्स ला जे मारेस्पिरेटरी फेली और आपना पेशेंट्स लाओ फेंटिलेटर वड़ ठेव लिया जाता है ज्यों व एंटिलेटर वड़ शंबल टक क्या ऑक्सीजन द्यों जर पेशेंट्स साचूरेशन यह जर इंपरू नहीं जाल आणि ते नववग चा खाली जर रहात असेल तो त्या पेशेंट्स ला उल् कुठले मंचे जे पेशन्ट असता ते आला अपन मंटों की ग्याव शकता थे ट्रेटमेंट इक्मो थेरपी आम चाही थे किंग्सवे हॉस्पिटल ला मी एक कंप्लीट इक्मो प्रोग्राम महनुन लांच के लेला है इक्मो चा टीम मदे त्रेनिंग असता त्याला इक्मो च ट्रेनिंग हाले आमची टीम है मी आहे डॉक्टर राजन बारोकर डॉक्टर अबजल शेख डॉक्टर वीरेंद्र बेलेकर अमी तीगई क्रिटिकल केर स्पेशालिस्ट आउ तीगान से ही इक्मो मदे ट्रेनिंग हालेला है अणी शीवा यचा शीवा यमाला पर्फुजनि पपर्फुजनिस्ट ची आवश्क्ता लिबालिटर reads शेख टा — क्वेश्ट रेंड शेखु नणा पर्फुजन र्याजय को चैण बार्पुर में लोगरिस्टी के कातो bleibt इले परोसेशों बारतिर्ड शेखचा पांदर करसेश बन चुनिक रोंशब्स फिक बाकिकशव ती कर्डियक ओटी और याद पड़ूशकते तौर या बायंदलाज है जा ठीकानी जया ठीकानी असली अव्या निए भी लगत नहीं आणि एक अधिकया फिर खिककानी अवीलेबल आहे अश्या थिकानी अभी प्रोग्राम इस नहीं इस बें सब्सक्राइब प्रो प्रोग्राम अशा ठीकानी सग्या सोई असलिया मुले पेशेंट ला इकड़े तिकड़े कुछे जाव लागत नहीं धावपड करा भी लागत नहीं आणी इकमो इतक जास्ती लेबर इंटेंसिव जे आपन मंतो त्याला स्टाफ ही तुमाला ट्रेंड लागतो त्याला अटेंडेंडेंस यह पूल्ड लागता डायटिशन लागता इंफेक्जन गंट्रोल चे पंडा टीम लागते तर शी पूल्न टीम वर्क जे मां आस्तव एकाज ठीकानी पॉसिबल अस्ता जिते तो प्रोग्राम कंप्लेट ली रन के लागतो अनि प्रोग्राम ची टीम असने अज़ा प्लेस बद अबजल शेका है जे डॉक्टर है तरह निए कोवीड चा पेशेंट लागते एक्मो थेरेपी करनी दिलेली आए तरह पन तन्ना स्विचरुया कि एक्मो थेरेपी ही नॉर्मल पेशेंट आनि कोवीड चा पेशेंट मदे कशा प्रकारे मजे कार किती डिफिकल् आम तोर पे एक्मो थेरेपी इनिशेट करना इन नॉन कोवीड पेशेंट इसमें काफी मुश्किले होती है एक्सपर्टीज लगता है काफी मैन पावर लगता है काफी रिसोर्सेज लगते हैं कोवीड आने के कारण कोवीड में दुसरी दिक्कते साथ में थी बैरियर था अंदर पहन कर जाना है लिमिटेट मैन पावर है एक सामान अगर वहां नहीं है तो बहार से सामान लेने के लिए फिर यू हव तो वेट इस अगें बिकम जो अल्रेडी चैलेंजिंग था वो चैलेंज थी फॉर ताइम्स हो गया कि अगर यही चीज़ कोवीड में करनी है त सो इसलिए यहां पर हमने पूरी टीम गैदर करके यह सारे बैरियर्स को यह सारे हर्डल्स को अवर्कम करके यह थेरपी कोवीड पेशन्स को प्रोवाइड की जाए तो देट वी गिव देम आ चांस जिससे उनके सर्वाइवल के चांस बढ़ जाएं अधिस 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 अब यह कितने कोवीड पेशन्ट को यह थेरपी है इसका मतलब यूस किया गया है कितने पेशन्ट हमारे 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 होस्पिटल में किंग्सवे होस्पिटल में यह पहला केस है इनफेक्ट पूरे सेंट्रल इंडिया में यह पहला केस है जिसमें कोवीड पेशन्ट में ए इंडिकेशन ज़रूरत पड़ी और हमने इसके साथ ही शुरू किया हमारी इच्छा थी कि हम शायद बीना कोवीट के शुरू करते सो देट कोवीड में हमारे पास और एक्सपर्टीज अवेलेबल होता और ज्यादा हमारे रिसोर्सेस स्ट्रॉंग हो चुके होते बट इकमोथेरपी आंगें कुठला पेशांट करता आपन यूज करता है इकमोथेरपी चा मुख्या जो उपयोग प्रभी पसन तो ते बाइपस सरजरी चा पेशेंट्स मधे आधी केला जाएचा तो ते ते चानंतर मग या एर्डी एस मधे जमिजा पेशेंट लाओ अक्सिज पेशेंट्स पाइडर्ट एकमोथेचा जाले लाएचा कि वाँ फैसलेटिज आली है डूसरी जी चैटेगरी आए जा पेशेंट लाओ इंटरस्टिशल फाइबरोसी सथो ते पेशेंटला सब्लेला लंग ट्रांस्प्राइंट साथ हाईरेंघग हाईजगें सब्लेख लं ऐना आवेलेबले यह ज़्ते हैं ऊदेखने लंग हनद मिन्सों वो यूक्तीजेक की पेश्न्स कशरााइनी कुछ अँब में नहीं कि पेहले दिलेंद्स सहरा है माशिने ही यहा थी ममंसुरूच आपते त्यंन संपड़ाई मर्त्यास पेश्न Research और दो ऐी कम आंड ऑन तो एक्म में टाकते हैं और इकमावर गहाऊन ते पेशंट इकड़ा आंड अंड अजी अडला जा जाता है आध पेशंट लेच्छाए प्रेशंट प्संटेशित एंज्व्राफिट अजीं जाओ प्रेष जाओ अपन में कि वह तो एकड़ी मुवी आ कि इतको गस्व काई शक्या है पन ते आज होता है जगात आणि असद जर हा रिस्पोंस टायला आमचे टीम स्ट्राउंग होत गेली तरहे ग्रैज्योली फ्यूचर मदे लॉंच कराईचे हाई आमचा प्रयतना हा चालू आमी करना रहोत आमची इच्छती चाहे कि कुठला ही पेशेंट इक्मो एवेलेबल नहुता मनुन तो गेला हे भाइला नको अर्थत इक्मो मोडालिटी सथी तुम्हाला अर्थिक दुरुष्ट्यापन बरत सा खर्च ये तो हॉस्पिटल लाई ये तो पेशेंट्स लाई ये तो जर कोणा ची ते ओभी तैयारी असेल ते करू दुसरे होस्पिटल लाई पेशंट असला ऑक आशा पाद्धती जी जर तला गरज असलिक मोड तरव तुम्ही तीधे जाओं तन्ना त्रीट करना राहत का कि तुम्ही पेशेंट अपले आउ होस्पिटलर में तुम्हीं ही ट्रेट्मेंट बाहर चा पेशेंट ला डेना र आणि जसे दॉक्टर अबजल ने तुम्हाला संगीत लगी आत्मदे कामचे जे आमाला डिफिकल्टी जाला इकमु सुरू करता ना मां एका दा वाल नसतो एका दी छोटी वस्तू एका दी ट्यूब एका दा कैथेटर ते मां आमाला ताबड़ तुम्हाला ना आंता आला तर यहां गोश्टी बाहर शक्या नहीं रहात और है एकदा सुरू जर केल अपन तर हैं मदले मदले जे ट्रॉबल शूटिंग जे तेह इतके एफेक्टिवली हैंडल करना आवश्या कसता तर बाए एंड लार्ज इकमो मोडालीटी ही इंस्टिउशनलाइजस्ट असा भी और इंस्टिउशनल तर आमी जाओं थे पेशेंट्स अमचा रिस्पोंसिबिलिटी वर अमचा हस्पिटल मदे शीफ्ट करू शक्तो ते संगाल ही थेरिपी जी आहे पेशेंट ला किती यूस्फूल आहे किती तेंसा बंजे तरना प्रांड जो तेंसा वास्टों ने साथी अपनी थेरिपी देतुआ है लास्ट थेरिपी अपन महनुशक्तों का याला जसाता सरान नी डिस्क्राइब केला सिकमो बंदल काया काये तेला तैस्टी एक्सपर्टीज लगता हाँ पेशेंट जेवा आमचा कड़ी आला तेवा अल्रेडी बाहर ना कोविट ची ड्रेटमेंट घहू नाला होता आनि इथे आला तेवा तेवा तेचा ऑक्सिजिन लेवल भार कमी होता तर आश्या पेशेंट मादे मादे आन अंतर जे प्रोन वेंटिलेशन जे स्ट्राटाजी असते तिये पर आपन यह अपलाई के लिए बट तैनी सुद्धा यहां साचुरेशन का इंप्रून आई जाला मगा आमी एक मोचा एक ऑप्शन जे असते ते रिलेटू साब डिसकस केला आनी सक्सेस्फुली जो कि कोविट मोच नहीं तर स्वाहिन फ्लू बाराश्या वेग्रा कारणा मोच सुद्धा यह अधिस जे होता ते हो शकता आनि त्या पेशेंट्स में आपन इक मोच वाप्रू शकता मध्य भारतातला है एक में वह सेंटर है किंग्स वे होस्पिटल जिते इक मोच जी आहे ही आपन महनु शकतो कि जा पेशेंट ला ओक्सिजन ची नितांत गरज असते आनि पेशेंट जो आहे नॉर्मल जो ऑक्सिजन असतो तला तो प्रतिसाथ देत नाई त्या वेस ही इकमो थेरिपी ही अतिशे उत्तम थेरिपी पेशेंट साथी आसते त्यामुए अपन अपला उपचार घ्यों शकता धन्यवाद